कांग्रस दे सापका परदान राहुल गांधी ने दावा किता है कि क्रोना वायरस आफ़त दे मद्दे नजर के इंदर सरकार वलो चानक लगाए गई तालाबंती देश दे नौच्वाना दे पविख गरीबा आते संगर्टित अर्थविवस्ता दे हमला सी राहुल ने वीडियो जारी करके एवी क्या है कि इस हमले विरुद लोका नो खड़ा होना पविका कांग्रस नेता ने वीडियो विच क्या है कि क्रोना दे नाम ते जो कीता गया ओसंगर्टित खेतर ते तीचा हमला सी गरीब लोक छोटे अते मद्दम कारो बारी रोज कमों दे हान दे रोज खांदेयान पर तुसी बिना किसे नोटिस दे ताला बंदी किती तुसी इना दे उपर हमला किता उनना ने दावा किता कि पर दान मंत्री जी ने क्या हा कि एककी दिन दी लड़ाई होवेगी करोना के नाम पे जो किया वो असंगठित शेत्र पे तीसरा आत्रमन तीसरा वार गरीब लोग, स्मॉल और मीडियम विजनिस के लोग रोज कमाते हैं और रोज खाते हैं जब आपने बिना कोई नोटिस लॉकडाउन किया आपने इनके उपर आकरमन किया प्रधान मंत्री जी ने कहा कि 21 दिन की लड़ाई होगी असंगठित शेत्र की रीड की हड़ी 21 दिन में ही तूट गई लॉकडाउन के बाद खुलने का समय आया और आप देखिए कॉंग्रेस पार्टी ने एक बार नहीं अनेक बार सरकार से कहा गरीबों की मदद करनी ही पड़ेगी नियाए योजना जैसी एक योजना लागू करनी पड़ेगी बैंक अकाउंट में सीधा पैसा डालना पड़ेगा नहीं किया हमने कहा कि स्मॉल एंड मीडियम बिजनिसे के लिए आप एक पैकेज दियार कीजिए उनको बचाने की ज़रूरत है बिना इस पैसे के ये नहीं बचेंगे सरकार ने कुछ नहीं किया उल्टा सरकार ने सबसे अमीर 15-20 लोगों का लाखो करोड रुपे टैक्स माव किया लोगडाउन करोना पर आकरमन नहीं था लोगडाउन हिंदुस्तान के गरीबों पर आकरमन था हमारे युवाओं के भविश्य पर आकरमन था लोगडाउन मजदूर किसान और छोटे व्यापारियों पर आकरमन था हमारी असंगठित अर्ध्र्यवस्ता पर आक्रमन दा हमें इस बात को समझना होगा इस आक्रमन के खिलाफ हम सब को खड़ा होना होगा बीरो रिपोर्ट सांज टीवी टूर पैकेज ते विस्टर वीजा वी लगवा सक देऊ ता फिर देर क्यों किसे वी मुलक ले बहतरीन फ्लाइट ना दिया सस्तियां हवाई टिक आखरी दले अजी आओ सैनी ट्रेवल्स नेडे बसरा पैलेस बंकारूर फगवाडा मुबाइल नंबर 94181-389-7477-330